चमोली में विश्व धरोहर फूलों की घाटी आज से फूलों के शौकीन पर्यटकों के लिए खोल दी गई है। आज पहले दिन 48 पर्यटक घाटी पहुँचे। समुद्र तल से बारह फीट की ऊंचाई पर स्थित फूलों की घाटी लगभग तीन किलोमीटर क्षेत्र में फैली हुई है। जुलाई-अगस्त सीजन में 500 से अधिक प्रजाति के फूल यहाँ खिले रहते हैं। यहाँ दोपहर 12 बजे तक ही पर्यटक घाटी में प्रवेश कर सकते हैं। दोपहर दो बजे उन्हें घाटी से बाहर आना पड़ता है। राष्ट्रीय पार्क प्रशासन ने फूलों की घाटी खोले जाने से पहले यहाँ सभी तैयारियाँ पूरी कर ली हैं। घाटी में रास्ते में पड़े ग्लेशियर और बर्फ हटा दिए गए हैं। जिला पर्यटन अधिकारी ब्रजेश पांडे ने बताया कि आज घांघरिया में पर्यटकों के पहले दल को घाटी के लिए रवाना किया गया। इनमें 48 पर्यटक शामिल थे। इन दिनों घाटी में 15 से 25 प्रजाति के फूल खिले हैं। आपको बता दें कि प्रतिवर्ष 1 जून से 31 अक्टूबर तक घाटी पर्यटकों के लिए खुली रहती है।